Hello guys, welcome to Biology Explain. आज बात करेंगे pgi chandigarh के बारे में। pgi chandigarh में B.SC paramedical का question paper किस तरह का आता है, आज उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। वैसे मैंने आपको अपने WhatsApp group पर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कर रखे हैं B.SC paramedical के, और लेकिन आज डिस्कस करेंगे जो 4 तारीख को B.SC nursing का पेपर कंडक्ट कराया गया था pgi chandigarh के थ्रू, उसी पेपर को आज हम डिस्कस करेंगे किस तरह का question paper आया था B.SC nursing में। उसी का सेम पैटर्न पर आपका कौन सा पेपर कंडक्ट कराया जाएगा, पैरामेडिकल का पेपर कंडक्ट कराया जाएगा, उसका सेम पैटर्न आपका पैरामेडिकल का में आएगा। तो हम question paper क्वेश्चन देखें अगर पहला, तो yellow revolution is associated with the production of. Yellow revolution में हम किस चीज का प्रोडक्शन करते हैं, जो हमारे पास ऑयल सीड्स होते हैं उससे हम क्या बनाते हैं, वेजिटेबल ऑयल्स बनाते हैं। जो वेजिटेबल्स ऑयल्स हैं तो हमें क्या है, तो ऑयल सीड का प्रोडक्शन इंक्रीज करना पड़ेगा और उन, उन्हीं ऑयल सीड से हम वेजिटेबल ऑयल्स का प्रोडक्शन करेंगे। लेकिन अगर हम देखें तो येलो रिवोल्यूशन हमारा स्टार्ट कब हुआ था, 1986 में हमारा येलो रिवोल्यूशन स्टार्ट हुआ था और 1987 तक स्टार्ट हो गया था आपका येलो रिवोल्यूशन। उसमें हमने क्या करा था, हमने वेजिटेबल ऑयल्स का प्रोडक्शन इंक्रीज किया था और इसमें क्या करा था हमने और भी का, काफी जो ऑयल सीड्स थे उनका भी प्रोडक्शन इंक्रीज किया था। स्पेशली मस्टर्ड भी थी इसमें, लेकिन हमने और भी सारे ऑयल सीड को इंक्रीज किया था। जैसे हम बताएं कि peanut, mustard green, soybean, sunflower, niger, flaxseed और कैस्टर जैसे इन सब का ऑयल सीड को हमने प्रोडक्शन इंक्रीज किया था येलो रिवोल्यूशन को। येलो रिवोल्यूशन को हम पीली क्रांति भी बोलते हैं। तो हमारे का आंसर क्या हुआ इसमें, ऑयल सीड हो गया। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन कह रहा है the lub and dub sound are produce due to. Lub and dub sound heart में कैसे प्रोड्यूस होती है? और लव साउंड की बात करें तो लव साउंड हमारी जब प्रोड्यूस होती है जब हमारा ट्राइकैप्सिड बॉल और माइट्रल वॉल, जिसको हम सेमी लूनर वॉल भी बोलते हैं, वो हमारा क्या है, बाइकैप्सिड वॉल भी बोलते हैं जिसको हम, हमारा ट्राइकैप्सिड बॉल और हमारा क्या माइट्रल वॉल जिसको बाइकैप्सिड बॉल भी बोलते हैं, जब वो क्लोज होता है तो हमारे पे कौन सी साउंड प्रोड्यूस होती है, लव साउंड प्रोड्यूस होती है। डव साउंड हमारी कब प्रोड्यूस होती है, जब हमारा सेमिलूनर वॉल जो होता है पल्मोनरी आर्टरी में होता है और किसमें, अयोटा में प्रेजेंट होता है। जब वो क्लोज होता है तो हमारे पास कौन सी साउंड प्रोड्यूस होती है, डव साउंड प्रोड्यूस होती है। ठीक है, देखते हैं the first heart sound इसको लव, जिसको लव साउंड बोलते हैं, वो कब प्रोड्यूस होती है, जब हमारा ट्राइकैप्सिड और बाइकैप्सिड वॉल प्रेजेंट क्लोज होता है। और हमारे पे डव कब प्रोड्यूस हो रही थी, जब हमारा सेमिलूनर वॉल था, जब वो क्लोज हो रहा था तो हमारे पे कौन सी हो रही थी, डव साउंड प्रोड्यूस हो रही थी। ठीक है, अब हम इसको डिटेल में देखते हैं कि कैसे ये साउंड हमारे पे प्रोड्यूस हो रही है। ठीक है, हम देखें कि ये आपको दिख रहा है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड दिख रहा है, बॉडी से आ रहा है वीना कावा के थ्रू, और यहाँ देख रहे हो पल्मोनरी वेन दिख रही है आपको। इससे क्या आ रहा है आपका पल्मोनरी वेन है, लेकिन इसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है। ठीक है, अब जब आपके पास जब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आपसे आया वीना कावा के थ्रू, किसमें आया, राइट आरटीएम में आया, और पल्मोनरी वेन के थ्रू किससे आया हमारे पे, लेफ्ट आरटीएम में आया। ठीक है, जब ये दोनों आए तो यहाँ पर क्या होती है, एसएन नोड प्रेजेंट होती है आरटीएम में।
अब वो क्या करेगी, कॉन्ट्रैक्ट करेगी। जब कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो ये क्या है, इससे क्या हुआ, जो आरटीएम से वेंट्रिकल के, के पास थर्टी परसेंट ब्लड ट्रांसफर हो जाएगा, जब ब्लड इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, सिस्टोल, आरटीएम सिस्टोल बोलते हैं कि आरटीएम ने सिस्टोल किया एसए नोड के थ्रू, ठीक है। अब क्या हुआ, जब ये थर्टी परसेंट ब्लड इसमें, इसमें आ गया, लेफ्ट वेंट नहीं वेंट्रम में आ गया, तो अब क्या होगा कि ये क्या करेगा, अब ये लेफ्ट वेंट्रिकल क्या करेगा, ये सिस्टोल करेगा, किसके थ्रू, एवीएन नोड के और बंडल ऑफ हिज के थ्रू ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा। जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा ना, तो इससे ब्लड क्या करेगा आपका, इसमें ये दिख रहे हो आपका पल्मोनरी आर्टरी में और पल्मोनरी आर्टरी और अरोटा में फ्लो होगा प्रेशर के थ्रू। जब वेंट्रिकल प्रेशर लगाएगा तो आपका ब्लड फ्लो होगा, जब ब्लड फ्लो होगा तो ये आपकी वॉल दिख रहे हैं ना, कौन सी है ये, सेमी लूनर वॉल, ये ओपन हो जाएँगे। जब ये सेमी लूनर वॉल ओपन हो जाएँगे तो ब्लड फ्लो हो जाएगा किससे, पल्मोनरी आर्टरी से और अयोटा से, ठीक है। ये खुल गए। और क्या होगा, जब ये आप देखो जब, जब कांटेक्ट करे तो ये खुल गए, जब ये अब जब प्रेशर तो हाई रहेगा, फिर ये कांटेक्ट करने के बाद ये फिर उस प्रेशर जब डिक्रीज होगा ना, ये देख रहे हो, ये सेमिलूनर वॉल आपके क्लोज हो जाएँगे। जब ये क्लोज होंगे ना तो आपको क्या होगा, जब क्या सी साउंड होगी, डब साउंड होगी, क्योंकि ये डायस्टोल कर रहे हैं। और ऐसी जब यहाँ पे प्रेशर डिक्रीज होगा ना ट्राइकैप्सिड और बाइकैप्सिड में, तब आपको कौन सी लब साउंड प्रोड्यूस होगी, ठीक है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, the study of the following statement and select the correct one. हमें एक सही पता करना है। तो पहला क्या बोल रहा है, the herbarium is a store house of collected plant specimen that are dry, pressed and preserve on sheet. Herbarium क्या होता है, हर्बेरियम के अंदर क्या एक फाइल है, उसके अंदर एक शीट है। शीट के, के अंदर क्या है, एक प्लांट है, प्लांट का एक पर्टिकुलर पार्ट ले लिया हमने, फ्लावर उठा लिया या लीफ उठा ली। लीफ को हमने लिया और क्या करा, हमने ड्राई कंडीशन में करी, ड्राई करके वेल ड्रेस करके हमने उस शीट पर रख के और सही से कर दिया। उस पर हमने क्या करा, उसके हमने राइट साइड गए, उस पर लेबलिंग करी, उसका बॉटनिकल लोकल नाम ये इस पर्टिकुलर एरिया में पाया जाता है, हमने सब कुछ लिख दिया, इसकी क्लाइमेटिक कंडीशन क्या है, ये होगी हमारी हर्बेरियम शीट। तो इसने सही बोला कि herbarium is a store house of collection of plant specimen that are dry और प्रेस्ड और प्रिजर्व ऑन शीट। हम एक ड्राई कंडीशन में हम क्या है पर्टिकुलर प्लांट स्पेसिमेन को कलेक्ट करते हैं, ठीक है। दूसरा वाला क्या बोल रहा है, flora is a provide the index to the plant species is found in a particular area. Flora एक तरह से मान मानिए बुक है, एक, एक बुक है एक पर्टिकुलर एरिया की।
अब उसमें हमें क्या करना है कि हमें इंफॉर्मेशन लिखी हुई है कि भाई ये वाला प्लांट है ना, ये इस पर्टिकुलर हैबिटेट में रहता है, इस एरिया में, और इसकी ये क्लाइमेटिक कंडीशन है, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं हम, फ्लोरा बोलते हैं। Flora is a flora is a book that provide the information to the habitat distribution, the climate index of the plant species found in a particular area, ठीक है। अब तीसरा क्या रहा है, monograph. Monograph contain information on only one taxon. अब मोनोग्राफ क्या होता है, आपने ले लिया क्लास, क्लास भी एक टैक्सोन है, फैमिली, फैमिली भी एक टैक्सोन है। तो अब उस फैम-, क्लास के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन प्रेजेंट है वो एक मोनोग्राफ है। बस इसको ऐसे याद कर लो, ये वो एक मोनोग्राफ है। अब क्या है कि एक फैमिली क्या है, एक वो भी एक टैक्सोन है और उसके अंदर जो इंफॉर्मेशन प्रेजेंट है वो एक मोनोग्राफ है, ठीक है। हमारा हर्बेरियम वाला ठीक है, फ्लोरा ठीक है कि हाँ भाई कि पर्टिकुलर एरिया में उसके क्लाइमेटिक कंडीशन क्या है और वो इस एरिया में क्या हैबिटेट है, वो हमारी फ्लोरा होगी। मोनोग्राफ क्या है, एक टैक्सोन के बारे में इंफॉर्मेशन है कि ये क्लास है उसके अंदर ये इंफॉर्मेशन है, वो आपका मोनोग्राफ हो गया। हमारे तीनों क्या है, ये ठीक है, ऑल आर अबव आर करेक्ट। अगला क्वेश्चन क्या, क्या कह रहा है, which tissue provide the mechanical strength to the plant. हमारे पास दो ही टिश्यू हैं, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, जो हमारे मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। तो क्या देखा जाए कि अब मैकेनिकल स्ट्रेंथ, अब कोलेनकाइमा सेल्स जो होते हैं वो ग्रोइंग एरिया में प्रेजेंट होते हैं। जो ग्रोइंग प्लांट हो रहा है ना, होता है ना, उनको मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और स्क्लेरेन्काइमा सेल जो होते हैं वो आपके डेड एरिया में प्रेजेंट होते हैं और वहाँ पर जाकर आपको मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो अब हम थोड़ा कोलेनकाइमा सेल्स के बारे में बताता हूँ, थोड़ी इन्फॉर्मेशन क्या क्या होता है, इनका सेल वॉल कंपोजिशन क्या होता है, इलास्टिसिटी के कौन प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो देखा जाए कोलेनकाइमा सेल क्या है, वो आपके लिविंग है, और स्क्लेरेन्काइमा सेल क्या है, आपके टिश्यू जो है वो डेड, डेड है। कोलेनकाइमा क्या मैकेनिकल स्ट्रेंथ के प्रोवाइड करते हैं आपको ग्रोइंग प्लांट पार्ट में। जो सेल वॉल जो होती है कोलेनकाइमा की वो आपकी पेक्टिन, हेमीसेलुलोज, प्रोटीन और सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है। थिकनिंग क्या होती है, डिपोजिशन होता है कोलेनकाइमा के हर कॉर्नर में थिकनिंग प्रेजेंट होती है। और जो लिविंग टिश्यू, ये लिविंग टिश्यू होते हैं मैच्योरिटी तक लिविंग रहते हैं, इनका प्रोटोप्लास्ट रिटेन रहता है मैच्योरिटी तक, ठीक है। अब क्या है, ये इनके अंदर एक हाइड्रेटेड पेक्टिन, क्या हाइड्रेटेड पेक्टिन की सेल वॉल बनी हुई होती है, जो क्या कहते हैं इसको इलास्टिसिटी प्रोवाइड करती है सेल को।
Presence of hydrated pectin in the wall of the collenchyma cell, they also provide the elasticity to the cell. अब स्केरिनकाइमा क्या होते हैं? स्केरिनकाइमा टिश्यू जो होते हैं उसमें होते हैं, स्केरिनकाइमा एक फाइबर होते हैं, स्केरिनकाइमा फाइबर भी होते हैं, वो हार्ड और स्टिफ होते हैं, वो मेन मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। और क्या होते हैं, सपोर्ट करते हैं प्लांट को। स्केरिनकाइमा फाइबर भी होते हैं, मेन मैकेनिकल टिश्यू होते हैं जो आपके प्लांट को डेड एरिया में आपको मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। तो हमारे दोनों हो गए, कोलिनकाइमा और स्केरिनकाइमा, दोनों ही मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। और स्केरिनकाइमा के बारे में आपको बता दूँ, एक ये होते हैं स्क्लेरोइड टिश्यू होते हैं, वो क्या होते हैं आपके, क्या होते हैं, फ्रूट वॉल ऑफ नट्स में पाए जाते हैं, या पल्प ऑफ ग्रिथ ऑफ क्या होता है गवावा में पाए जाते हैं, पियर्स में पाए जाते हैं, पियर ही होता है आपका फ्रूट जो होता है, या सेप्रोटा में प्रेजेंट है, सपोटा में प्रेजेंट होते हैं। अगर देखा जाए कि आपके जो लेग्यूम्स होते हैं, जो दालें होती हैं, उनका सीड कोट क्या होता है आपका, वो स्केरिनकाइमा का ही होता है। और जो लीफ वो देखी होगी, टी लीफ जो होती है टी की, वो भी स्केरिनकाइमा का ही टाइप होता है, जिसको बोलते हैं स्क्लेरोइड टिश्यू बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इससे बाहर कोई, कोई नहीं निकालेगा क्वेश्चन। मैं इसके मतलब अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है तो मैं सब इसी में ही कवर कर रहा हूँ कि कोलिनकाइमा, भाई कोलिनकाइमा की सेल वॉल किससे कंपोजिशन है वो भी मैंने डिटेल में बता दिया। इलास्टिसिटी कौन प्रोवाइड कर रहा है आपकी सेल वॉल, वॉल को, कोलिनकाइमा की हाइड्रेटेड पेक्टिन प्रोटीन होती है, वो आपको इलास्टिसिटी प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, in which of the following animal bone not present, bone किसके अंदर प्रेजेंट नहीं है? अर्थवॉर्म, स्नेल, क्रोकोडाइल, ये सब क्या है आपके इनवर्टिब्रेट है। तो अर्थवॉर्म को अगर देखा जाए वो इनवर्टिब्रेट है, उसके अंदर क्या ना बोन्स हैं, ना लेग्स हैं, ना आई है, ना टीथ है, ठीक है। और कॉकरोच को देखा जाए तो वो सिक्स लेग्स है, थ्री बॉडी सेगमेंट है, नो बोन्स है, एक्सटर्नल और इंटरनल स्केलेटन तो प्रेजेंट है लेकिन बोन्स नहीं प्रेजेंट। स्नेल को देखा जाए तो स्नेल में बोन्स नहीं है, उ-, उसकी ये क्या है, उसके पास रिंग्स है एंड जॉइंट्स प्रेजेंट है उसकी बॉडी के अंदर, ठीक है। तो हमारा क्या हुआ आंसर, इन सब के अंदर ही बोन्स प्रेजेंट नहीं है। फिर अगला क्वेश्चन कह रहा है in which of the following feature are common in amphioxus, frogs, sea horse and crocodile. Common feature क्या है इन सब के अंदर? अगर एम्फिऑक्सिस को देखा जाए तो ये सिलेंट, अ, सेफलोकॉर्डेटा का मेंबर है, सेफलोकॉर्डेटा है, और अगर फ्रॉग को देखा जाए तो ये एम्फीबिया का है, और सी हॉर्स देखे, देखा जाए तो ऑस्टियोथीसिस है, बोनी फिश है, ठीक है। और हमारे बचा, बचा क्रोकोडाइल, ये क्या है, रेप्टाइल है। अगर ये देखा जाए कि ये सब है तो कॉर्डेटा के।
लेकिन फ्रॉग, सी हॉर्स और क्रोकोडाइल क्या है आपके वर्टिब्रेटा। अगर ये है और कॉर्डेटा, हाँ तो सब कॉर्डेटा के अंदर है। कॉर्डेटा का मेन करेक्टरिस्टिक क्या होती है अगर देख वो देखें तो डेवलपमेंट ऑफ लाइफ स्टेज में क्या होता है इनके में एक पेरिंजल गिल स्लिट प्रेजेंट होती है। और, और एक और करेक्टर होता है सब कॉर्डेटा के अंदर, सब सारे कॉर्डेटा के अंदर एक और कॉमन करेक्टर होता है क्या, dorsal hollow nerve cord present होती है। एक तो ये तो है ही, ये तो हमारा आंसर मिल ही गया, ये हमारा ठीक है। और एक होती है डोर्सल होलो नर्व कॉर्ड, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन इसमें, इसी में दूसरा क्या बोल रहा है, a three chamber heart, three chamber heart होते हैं। देखिए फ्रॉग को देखा जाए थ्री चैम्बर्ड है, चलो सी हॉर्स को देखा जाए बोनी फिश के अंदर, ये आप क्या क्या आ गई फिशेस के अंदर, तो इसके अंदर आ गया टू चैम्बर। रेप्टाइल के अंदर रेप्टाइल का फीचर है, वैसे थ्री चैम्बर्ड होते हैं, लेकिन क्रोकोडाइल के आपके पास फोर चैम्बर हार्ट होता है, ठीक है। तो अब क्या हुआ, सबके पास थ्री चैम्बर तो है नहीं, तो हमारा ये वाला गलत हो गया। अब वर्टिब्रल कॉलम, भाई वर्टिब्रल कॉलम नहीं प्रेजेंट होती, सबके पास वर्टिब्रल कॉलम कहाँ प्रेजेंट है इसमें, तो ये भी हमारा गलत हो गया। अब क्या बोला इसने, the skeleton formed from cartilages and bone. Skeleton जो है वो कार्टिलेज और बोन का है। अगर बोनी फिश को देखा जाए, इसको मिटा देता हूँ, बोनी फिश को देखा जाए तो ओनली बोन का है, ठीक है। और रेप्टाइल को देखा जाए तो आपका वो कार्टिलेज का भी है, बोन का भी है, पर सबके अंदर तो ये है नहीं, और इसके पास तो है ही नहीं, तो आपके पास के सबके पास तो नहीं है वर्टिब्रल कॉलम, तो ये भी गलत है। इसके पास तो वर्टिब्रल कॉलम ही नहीं है, यही तो वर्टिब्रेटा के कोई है तीनों, ठीक है। तो ये वाला भी हमारा गलत हो गया। बस हमारा ये इंपॉर्टेंट था कि सब कॉर्डेटा, सबको, सब कॉर्डेटा के अंदर सेम होता है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, the stage in proper sequence of prophase one.
प्रोफेस वन की आपको स्टेज को सिक्वेंसली अरेंज करना है। तो अगर करें हम तो क्या होगा, हमें इसका एक एब्रीवेशन याद करना पड़ेगा कि ले जा पानी डिप एंड डाई। तो कौन सा मैच कर रहा है, ले जा पानी डिप एंड डाई, ठीक है, ये तो हमारा लग गया, सही है कि भाई ये। अब इसके बारे में थोड़ा हम समझ लेते हैं क्या होगा कि अगर लेपोटीन स्टेज को देखें तो लेपोटीन स्टेज में क्या होता है आपका मैक्सिमम कंडेंसेशन होता है। कंडेंसेशन तो सारी स्टेजों में हो रहा है आपका, लेकिन लेपोटीन स्टेज में आपका कंडेंसेशन हो रहा है। इसमें क्या हो रहा है कि आपका मैक्सिमम कंडेंसेशन आपका लेपोटीन स्टेज में हो रहा है। और जाइगोटीन में स्टेज में क्या हो रहा है आपका, जो सिस्टर क्रोमेटिड है, होमोलोगस क्रोमोसोम जो है, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड, सिस्टर ने नॉन सिस्टर क्रोमेटिड और होमोलोगस क्रोमोसोम क्या है वो एक साथ सामने आ रहे हैं, सामने आ रहे हैं, ये क्रोमोसोम हुआ, ये क्रोमोसोम हुआ, तो ये क्या हुआ आपके बाइवेलेंट हो गए। लेकिन ये टेट्राड है क्योंकि एक क्रोमोसोम के बाद दो क्रोमेटिड है, तो क्या हो गया हमारे पास टेट्राड हो गया, बाइवेलेंट विद टेट्राड, ठीक है। तो जाइगोटीन स्टेज क्या होगी आपका, जाइगोटीन स्टेज में क्या हुआ, बाइवेलेंट और टेट्राड हुए और आपका सिनेप्सिस हुई। सिनेप्सिस कैसे हुई कि सिनेप्सिस में क्या हुआ आपका कि इसमें क्या हो गया आपके दोनों क्रोमोसोम आमने सामने आए, तो और उसके बीच में क्या हुआ आपका सिनेप्टोनल कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन शुरू हो गया, ठीक है, सिनेप्टोनल कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन इसमें हो गया। और ये दोनों जो स्टेज हैं लेपोटीन और जाइगोटीन, ये पैकेटीन से छोटी होती हैं, ठीक है। अगर पैकेटीन स्टेज को देखें तो पैकेटीन स्टेज में क्या होगा, यहाँ पर आपकी क्रॉसिंग ओवर होगी, क्रॉसिंग ओवर होगी। इसमें क्या होगा, रिकॉम्बिनेशन निड्यूल बनेगा, रिकॉम्बिनेशन जहां होगा वहां पर रिकॉम्बिनेशन निड्यूल बनेगा। और क्या होगा कि रिकॉम्बिनेशन निड्यूल्स किससे होगा, मतलब जो रिकॉम्बिनेशन होगा तो किस किस एंजाइम्स के थ्रू होगा, रिकॉम्बिने रिकॉम्बिनेज एंजाइम के थ्रू आपका रिकॉम्बिनेशन होगा दोनों दोनों क्रोमोसोम्स के बीच में। और जहां बच जाएगा, मतलब रिकॉम्बिनेशन होने के बाद जहां जहां बचेगा तो मतलब सब जगह तो ये है कि बन, बच हो गया रिकॉम्बिनेशन। अब लास्ट में कोई कोई पोर्शन ऐसा रह जाएगा जब क्रॉसिंग ओवर होगी इसमें तो कहीं कहीं क्रोमोसोम इसमें अटैच रहेगा, कुछ पोर्शन इसमें रह गया, कुछ इसमें रह गया। तो पैकेटीन स्टेज में आपका रिकॉम्बिनेशन एंजाइम यूज होता है और क्या रिकॉम्बिनेशन निड्यूल्स बनते हैं और क्रॉसिंग ओवर होती है आपकी पैकेटीन स्टेज में, ठीक है। फिर हुआ आपका डिप्लोटीन स्टेज में।
डिप्लोटीन स्टेज में जो रिकॉम्बिनेशन वो बनाया है, सिनेप्टोनल कॉम्प्लेक्स बनाया है इन दोनों के बीच में, ये आपके बीच में देखो एक तो जाइगोटीन में, तो यहाँ पे आपका सिनेप्टोनल कॉम्प्लेक्स बना था और यहाँ पे क्रॉसिंग ओवर हुई थी, रिकॉम्बिनेशन एंजाइम होता है, रिकॉम्बिनेशन इंड्यूस बना था, क्रॉसिंग ओवर हुई थी। जाइगोटीन स्टेज में क्या होगा आपका, ये सिनेप्टोनल कॉम्प्लेक्स क्या होगा, खत्म होना शुरू हो जाएगा और डाइकाइनेसिस तक ये सब दोनों अलग-अलग हो जाएँगे। ठीक है, इस तरह से ये अलग-अलग हो जाएँगे और डाइकाइनेसिस में और फिर क्या होगा, लेकिन कंडेंसेशन आपका चल रहा है, डाइकाइनेसिस में लास्ट कंडेंसेशन एंड हो जाएगा। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, लेकिन हम जो इसके बारे में पढ़ रहे हैं इससे बाहर नहीं है। हम जो क्वेश्चन हमारे पूछे गए हैं पीजीआईएनए नर्सिंग के बारे में, उसमें हम अच्छा खासा आगे तक लेकर चल रहे हैं कि भाई हमारे से कोई क्वेश्चन छूटे ना। अगला क्वेश्चन कह रहा है find out the partial pressure of O2 and CO2 in oxygenated blood. Oxygenated blood कहाँ होता है हमारा, कौन सा होता है, पल्मोनरी वेन के अंदर होता है। पल्मोनरी वेन में तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। हम देखते हैं, चलो ये है हमारी पल्मोनरी वेन जिसमें हमारा ऑक्सीजनेटेड, उसका पार्शियल प्रेशर कितना है हमको याद करना चाहिए। 95 एम एच जी हमारा O2 है और 40 एम एम एच जी हमारा CO2 है। ठीक है, अब हम इसको, ये तो हमें पता पड़ गया कि हाँ भाई पल्मोनरी आर्टरी में हमारा जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है उसका कितना पार्शियल प्रेशर है, O2 का 95 है और CO2 का 40 एम एम एच जी है। और इस हम इस डायग्राम को समझते हैं। ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं कि हमारे पास क्या है, पल्मोनरी आर्टरी के पास fifty ninety five M M H G O two का है और सी ओ टू का 40 एम एम एच जी है। और यहाँ देखो कि यहाँ पर क्या होता होता है, ये सेल्स हैं, बॉडी टिश्यू है, बॉडी टिश्यू के अंदर क्या होगा, मेटाबोलाइज हो रहा होगा ग्लूकोज का, मेटाबॉलिज्म हो रहा होगा ग्लूकोज का, ग्लूको ग्लूकोज ब्रेक हो रहा होगा और उससे क्या होता है, O2 use हो रहा होगा और CO2 release हो रही होगी। जब 95 एम एम एच जी आपको दिख रहा है O2 है और CO2 हमारा 40 एम एम एच जी है, तो अब हमारा ये 95 एम एम एच जी है, तो जब O2 use हो रहा होगा ग्लूकोज को ब्रेक डाउन करने में, तो हमारा कितना बन, बनना होगा, उसका पार्शियल प्रेशर तो यहाँ तो ज्यादा है, और यहाँ से जब पल्मोनरी आर्टरी के अंदर आएगा तो पार्शियल प्रेशर कम हो जाएगा O2 का और CO2 का बढ़ जाएगा, क्योंकि ग्लूकोज को मेटाबोलाइज हो रहा है तो CO2 release हो रही होगी और O2 का O2 use हो रही हो, तो O2 का पार्शियल प्रेशर कम हो जाएगा और CO2 का पार्शियल प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, अब क्या होगा, ये ये देख रहे हो पल्मोनरी आर्टरी। अब पल्मोनरी आर्टरी के अंदर ये सिस्टमेटिक वेन के थ्रू पल्मोनरी आर्टरी के पास पहुँचेंगे। जो पार्शियल प्रेशर यहाँ पर होगा वही पार्शियल प्रेशर आपका पल्मोनरी आर्टरी के अंदर होगा। जो आपका सिस्टमेटिक आर्टरी के अंदर प्रेजेंट था वो वही पल्मोनरी वेन के अंदर आपका पार्शियल प्रेशर होगा। ठीक है, आपको ये चीज याद रखनी चाहिए। अब क्या होगा, जब यही वाला पार्शियल प्रेशर पल्मोनरी आर्टरी के अंदर है तो अब यहाँ पे देखो कि अब भाई हमारे पास CO2 की concentration partial pressure of O2 की तो कम हो गया है, पार्शियल प्रेशर O2 का, और CO2 का बढ़ गया है, तो हमें CO2 तो हमें रिलीज करनी है और O2 को हमें लेकर आना है एल्वोलाई से। ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या है, O2 की कंसंट्रेशन हमारे पास क्या है, 45 mmHg है, और यहाँ पर कितनी है हमारे पास, 40 है। यहाँ पर तो 45 है ना, इसी को यहीं लिख दो ना, 45 mmHg है और यहाँ पर 40 mmHg है, और तो 40 वाला है क्या है, कम है, और 45 वाला ज्यादा है, तो 45 वाला तो रिलीज हो जाएगा, और जितना रहे बचेगा तो 40 mmHg हमारा लास्ट में रह ही जाएगा, इसके अंदर 40 mmHg आ जाएगा। ये तो हो गया हमारा CO2 के लिए। और O2 की बात करी जाए तो O2 कितनी है हमारे, 40 mmHg है, पर यहाँ पर कितनी है, 104 mmHg क्या है हमारी पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन का है। जब पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन 104 है तो ये पार्शियल प्रेशर ज्यादा है और यहाँ पार्शियल प्रेशर कम है, तो पार्शियल प्रेशर यहाँ का इसके अंदर आएगा और यहाँ से ऑक्सीजन इसके अंदर आएगी, तो इससे क्या होगा, partial pressure of pulmonary vein का इंक्रीज हो जाएगा। क्या होगा, ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, 95 mmHg तक पहुँच जाएगा। ठीक है, ये तो हुआ ही है। और हम दूसरा क्वेश्चन देखते हैं इसका नाइन्थ वाला, the partial pressure of CO2 at alveoli and and oxygenated blood are respectively. हमारे पास कितनी थी CO2 की कंसंट्रेशन एल्वोलाई में, इसको मिटा देते हैं, 40 mmHg थी। ठीक है, सही बात है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड आर, और ऑक्सीजनेटेड ब्लड किससे एक्सचेंज हो रहा था हमारे पे, कितना था oxygenated blood are, oxygenated blood के अंदर हमारी CO2 की कंसंट्रेशन कितनी थी वो पता नहीं है। तो हमारे पास क्या था, 45 था, 45 से 40 में चेंज हो रहा था, तो हमारा कितना हो गया, 45 M M, M M H G हो गया। ठीक है, पहला हो गया। द पार्शियल प्रेशर, अब इसको पढ़ते हैं। The partial pressure, partial pressure is the pressure exerted by the particular gas within a mixture of a gases. The particular pressure of carbon dioxide at alveoli is about 40 mmHg. हमने देख लिया कि हमारे पास 40 mmHg था एल्वोलाई के अंदर। और partial pressure of carbon dioxide at the oxygenated blood is about 45 mmHg.
हमारे पास क्या था, 45 था और एल्वोलाई के अंदर 40 था, जब भी तो एक्सचेंज हो रहा था। जब पार्शियल प्रेशर हमारा पल्मोनरी आर्टरी के अंदर ज्यादा था और एल्वोलाई के अंदर कम था, जब भी तो CO2 हमारी बाहर निकल रही थी, ठीक है। और similar the partial pressure of alveoli और ऑक्सीजनेटेड ब्लड इज 104 mmHg, वो तो हमको पता ही है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, which one of the following occur in chloride shift. Chloride shift में क्या होता है? तो हम पहले हमें क्लोराइड शिफ्ट आना चाहिए कि हमारे क्लोराइड शिफ्ट में होता क्या है। अगर ये आप देखिए यहाँ पे आपके टिश्यू हैं, टिश्यू है, टिश्यू में आपका क्या हो रहा होगा, यहाँ पर ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म हो रहा होगा, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता हो रहा होगा due to glycolysis, Krebs cycle, इनके थ्रू आपका CO2 release हो रही होगी। जब CO2 release हो रही होगी इंटेस्टाइनल फ्लूइड के अंदर, तो आपके उसके ही बराबर में क्या होता है, ब्लड स्ट्रीम होती है। ब्लड स्ट्रीम के अंदर आपका प्लाज्मा होता है, प्लाज्मा के अंदर आपके रेड ब्लड सेल और प्लेटलेट्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। जब आपके रेड ब्लड सेल प्रेजेंट होंगे तो रेड ब्लड सेल का काम क्या होता है कि जो भी CO2 आ रही है उसको बाइकार्बोनेट में कन्वर्ट कर देना है और उसको प्लाज्मा में डाल देना है, ठीक है, जहां CO2 की कंसंट्रेशन ज्यादा होगी। और सेम इसी का रिवर्स होगा, जहां पर ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन ज्यादा होगी तो उसे बाइकार्बोनेट को ब्रेक कर देना है और बाइकार्बोनेट को ब्रेक करके आपको CO2 में रिलीज कर देना है, एल्वोलाई से ऑक्सीजन रिलीज हो जाएगी। तो हम इस चीज को समझते हैं कि कैसा होता है कि जैसी आपकी CO2 release हुई, रिलीज हुई इंटेस्टाइनल फ्लूइड से ब्लड प्लाज्मा में आएगी, ब्लड प्लाज्मा में आपके क्या होगा, रेड ब्लड सेल होंगे। रेड ब्लड सेल के साथ वाटर कंबाइन होकर क्या हुआ, बाइकार्बोनेट बन जाएगा। और बाइकार्बोनेट किसके किस एंजाइम के प्रेजेंस में होगा, कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम। ये याद रखना, ये कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट एंजाइम है, जो कि कन्वर्ट करता है CO2 और वाटर को कंबाइन करके बाइकार्बोनेट में कन्वर्ट करता है। और कार्बोनिक एनहाइड्रेज ये एंजाइम और को बाइकार्बोनेट को ब्रेक करता है, H प्लस और बाइकार्बोनेट आयन में ब्रेक करता है। अब क्या हुआ, हमने भाई बाइकार्बोनेट आयन तो बना लिए, अब बाइकार्बोनेट आयन को क्या करेगा, ये प्लाज्मा में डिप कर देगा, मतलब प्लाज्मा में डाल देगा। भाई हमने तो भाई आपको बाइकार्बोनेट बना के दे दिया, अब आप प्लाज्मा खुद संभालो। अब क्या होगा, ये प्लाज्मा में, में चला जाएगा बाइकार्बोनेट आयन। अब क्या हुआ, लेकिन आयनिक बैलेंस तो नहीं है भाई, बाइकार्बोनेट आयन तो चले गए बाहर, पर उसके लिए आयन एक्सचेंजर भी तो चाहिए। आयन एक्सचेंजर होता है आपका बैंड थर्ड आपका आयन एक्सचेंजर होता है। जैसे ही बाइकार्बोनेट बाहर निकलते हैं प्लाज्मा से, ऐसी क्लोराइड आयन अंदर की तरफ आते हैं, क्योंकि आयन को बैलेंस तो करना पड़ेगा। हम बाइकार्बोनेट को बाहर भेज रहे हैं तो क्लोरीन को तो अंदर डालना पड़ेगा ना आयन बैलेंस करने के लिए। तो ये हो गया आपका, ये बाइकार्बोनेट आयन बाहर डाल दिया और उसमें क्या होता है, प्लाज्मा में आपके इजीली ये बाइकार्बोनेट ट्रेवल करेंगे। किसके पास तक ट्रेवल करेंगे आपके, वहां तक जहां तक एल्वोलाई के पास तक, एल्वोलाई तक नहीं, ब्लड स्ट्रीम जो एल्वोलाई के आसपास होगी वहां तक। तो वहां पे क्या हुआ, एल्वोलाई के आसपास तो क्या होगा, ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन ज्यादा होगी।
तो यही कंसंट्रेशन ज्यादा होगी तो इससे क्या होगा, कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम ये रिवर्सिबल वर्क करेगा। उसको क्या करेगा कि इसको पहले, पहले तो क्या करेगा, बाइकार्बोनेट आयन आएँगे अंदर रेड ब्लड सेल के अंदर, ठीक है, और H प्लस आयन से कंबाइन होकर बाइकार्बोनेट का बाइकार्बोनेट में कन्वर्ट हो जाएँगे और क्लोरीन आयन आउट होंगे। यहाँ पे तो क्लोरीन इन हो रहे थे ना, यहाँ पर देखो क्लोरीन इन हो रहे थे, अंदर आ रहे थे, और यहाँ पे अब बाइकार्बोनेट अंदर आएँगे, क्योंकि अब क्या करना है कि हमें बाइकार्बोनेट को ब्रेक करना है। वहाँ पे बाइकार्बोनेट को हम बना रहे थे, यहाँ बाइकार्बोनेट को ब्रेक करना है। CO2 को जब तो हम एल्वोलाई से बाहर निकालेंगे जब बाइकार्बोनेट को ब्रेक करेंगे। तो अब क्या होगा, क्लोरीन आपका बाहर आएगा और बाइकार्बोनेट आयन अंदर आएँगे। बाइकार्बोनेट आयन जब H प्लस से कंबाइन करेंगे कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम की, तो बाइकार्बोनेट में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बाइकार्बोनेट में कन्वर्ट हो गए तो कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम उसको CO2 और H2O में ब्रेक कर देगा, ठीक है। CO2 एल्वोलाई के थ्रू बाहर निकल जाएगी थ्रू सिंपल डिफ्यूजन। तो सीधी सीधी बात है, इसमें बस एक ही काम हुआ कि आ-, आपका जो रेड ब्लड सेल है उस ये क्या काम करता है कि एक कैटलिस्ट की तरह वर्क करता है। जब CO2 कंसंट्रेशन ज्यादा होती है तो बाइकार्बोनेट में कन्वर्ट कर देता है, और जहां CO2 की कंसंट्रेशन कम होती है, ऑक्सीजन की ज्यादा होती है, तो बाइकार्बोनेट को ब्रेक करके CO2 में रिलीज कर देता है, ठीक है। तो हम इसका ऑप्शन देखते हैं, इसको डायग्राम को आप समझ लेना ठीक है। अब क्या होता है कि a tissue level bicarbonate ion diffuse out the plasma, ठीक है, and chlorine ion enter into red blood cell, ठीक है। तो क्या हुआ कि बाइकार्बोनेट आयन तो बाहर निकले और क्लोरीन आयन आपके अंदर आए, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा पहला वाला सही है। दूसरा क्या हो रहा है, in alveoli chlorine move out in alveoli, alveoli में नहीं होता भाई, ब्लड स्ट्रीम में होता है, जो कैपिलरीज होती है जो एल्वोलाई के आसपास होती है, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। The alveoli chlorine ion out and bicarbonate move in RBC, अगर ये ब्लड स्ट्रीम में बोलता तो सही रहता, लेकिन वैसे ये गलत है आपका। CO2 move into RBC and O2 out to in, in alveoli नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Maximum reabsorption of usually substance back into blood from the filtrate in a nephron occur. Maximum reabsorption आपका कहाँ होता है? मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन आपका प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब में होता है। वहाँ पर आपका 70% तक वाटर और इलेक्ट्रोलाइट रीअब्सॉर्ब होते हैं आपके प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब में। एब्जॉर्प्शन तो सब जगह होता है, तो मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन आपका कहाँ होता है? प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब में होता है, आपको ये याद रखना है। उसी की वजह से पीएच मेंटेन रहता है और इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस में रहते हैं आपके। तो हमारा आंसर क्या होगा? Proximal convoluted tube. Maximum reabsorption of usually substance back into blood from the filtrate into a nephron occur.
क्या हो गया आपका प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब। ठीक है, अगला देखते हैं क्या कह रहा है। Arrange the following part of a nephron in the order in which fluid flow through the nephron. आपका जो फ्लूइड फ्लो हो रहा है नेफ्रॉन में, जो फिल्ट्रेशन हो रहा है, वो उसका फ्लो क्या है हमें वो बताना है कि कैसे कैसे आपका फिल्ट्रेशन हो रहा है। तो पहला क्या होता है हमारे पास, ये आपको पहले मैं डायग्राम बता देता हूँ। ये आपका क्या है, रीनल कैप्सूल है। इसके अंदर क्या है, बोमैन कैप्सूल है आपका ऊपर वाला। उसके अंदर क्या है, ग्लोमेरुलस है। ग्लोमेरुलस के अंदर एफरेंट और इफरेंट आर्टियोल्स प्रेजेंट होती हैं जो कि आपकी फिल्ट्रेशन में हेल्प करती हैं। और उसके बाद क्या आता है, आपका प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब आता है जो आपका सत्तर परसेंट तक आपका रीअब्जॉर्प्शन करता है। मैंने आपको पीछे बताया सत्तर परसेंट तक आपका रीअब्जॉर्प्शन करता है। फिर वो किसका पार्ट है, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब आपको कॉर्टेक्स का पार्ट है। फिर लूप ऑफ हेनली आपका क्या है, मेडुला का पार्ट है। फिर डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब है वो फिर कॉर्टेक्स का पार्ट है। फिर कलेक्टिंग डक्ट है आपका, वो जो कि मेडुला का पार्ट है। तो हम अरेंजमेंट कर लेते हैं। पहले हमारा रीनल कैप्सूल आया, फिर प्रॉक्सिमल, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब आया, लूप ऑफ हेनली आया, फिर डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब आया, फिर कलेक्टिंग डक्ट आई। तो दिख रहा है आपको कैसे, इस तरह से हमारा पहला वाला ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, loop of Henle is found in. Loop of Henle आपकी कहाँ पाई जाती है, आपको नेफ्रॉन में पाई जाती है, किडनी के अंदर। तो वो क्या काम करती है, किस तरह से पाई जाती है, तो क्या होता है कि लूप ऑफ हेनली आपका क्या होता है, अगर कॉर्टेक्स में अगर थोड़ी बहुत पोर्शन उसका मेडुला के अंदर है तो उसको बोलते हैं कॉर्टिकल नेफ्रॉन। अगर उसका, अगर लूप ऑफ हेनली का मेजर पार्ट आपका अगर मेडुला के अंदर है तो उसको बोलते हैं जक्सा मेडुलरी नेफ्रॉन। तो आप देखते हैं majority of the nephron of the loop of Henle external on a little into a medulla, मतलब कॉर्टेक्स में भी होती है और कुछ थोड़ा बहुत पोर्शन उसका मेडुला में होता है, तो उसको बोलते हैं कॉर्टिकल नेफ्रॉन। और certain nephron in which the loop of Henle is quite long, और कुछ कुछ नेफ्रॉन के अंदर लूप ऑफ हेनली काफी लंबी होती है और वो और काफी डीप तक जाती है मेडुला के अंदर, तो इसको बोलते हैं जक्सा मेडुलरी नेफ्रॉन। ठीक है, और नेफ्रॉन इसके अंदर लूप ऑफ हेनली का काम क्या होता है, रीअब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर और इलेक्ट्रोलाइट को ये रीअब्जॉर्ब करता है। तो हमारा क्या हुआ इसका कि मेडुला के अंदर तो प्रेजेंट है, तो हमारा क्या, क्या हुआ, loop of Henle is found in medulla. ये डिपेंड करता है कि वो छोटी है तो क्या है कि कॉर्टिकल नेफ्रॉन है, अगर उसका लूप ऑफ हेनली ज्यादा है, लॉन्ग डीप तक जा रही है, तो उसको बोलते हैं जक्सा मेडुलरी नेफ्रॉन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या कह रहा है, the myelinated neurons are called as a grey matter and non myelinated neurons are called as a white matter. नहीं भाई, ये नहीं होता। माइलिनेटेड न्यूरॉन्स क्या होते हैं आपके, व्हाइट मैटर होते हैं। मैं आपको दिखाऊंगा कैसे होते हैं, व्हाइट मैटर होते हैं। और नॉन माइलिनेटेड क्या होते हैं आपके, ग्रे मैटर होते हैं।
और क्या होता है इसमें कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में जब माइलिनेटेड न्यूरॉन्स होते हैं उसको हम व्हाइट मैटर कहते हैं। और क्या होता है कि आपका जो सेल बॉडी और नॉन माइलिनेटेड न्यूरॉन्स होते हैं उन्हें हम ग्रे मैटर कहते हैं। ग्रे मैटर कंसिस्ट करता है cell body of neurons and synapses से। और व्हाइट मैटर क्या करता है आपका एक्सोन के जो होती है वो माइलिनेटेड होती है, तो वो इंटर कनेक्ट करती है किससे, ग्रे मैटर से करती है। और इसका सेक्शन देखिए कैसा होता है इसका सेक्शन, कि आप जब ब्रेन का सेक्शन कट करेंगे ऊपर से तो आपका क्या दिखेगा, ग्रे मैटर दिखेगा ऊपर, और उसके अंदर आपको व्हाइट मैटर दिखेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये हमारा था ऑप्शन फॉल्स था क्योंकि ये गलत था। तो अब फंक्शन देखते हैं, function of the bulbourethral gland is are. Bulbourethral gland का फंक्शन क्या है? बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड एक एक्सोक्राइन ग्लैंड है, और ये क्या, इसको एक और नाम बोलते हैं, इसे काउपर्स ग्लैंड भी बोलते हैं। ये पेयर्ड में प्रेजेंट होती है, ये लुब्रिकेंट के काम करती है यूरेथ्रा के, ये एसिडिटी को न्यूट्रलाइज में भी हेल्प करती है और स्पर्म को एफिशिएंसी से ट्रांसफर करने में भी हेल्प करती है। ठीक है, the bulbourethral gland is a Cowper gland, is a in are in pair. Exocrine gland ये क्या करती है, lubricant the mucus secretion, clear fluid of mucopolysaccharide help the lubricant of the distal urethra. ठीक है, neutralize acidity, remain in the urethra. The secretion of the bulbourethral gland are allowed to more efficient sperm transfer as well as sperm motility. ठीक है, तो हमारे क्या है, लुब्रिकेंट ऑफ द पेनिस, ठीक है, increase the motility of sperm, ठीक है, मोर एफिशिएंट स्पर्म ट्रांसफर, हाँ, तो हमारे ये सब ठीक है। एक और चीज देखते हैं हम कि आपको ये दिख रहा है, ये सेमिनल वेसिकल है, ये आपकी पेयर में है। प्रोस्टेट क्या है आपका, इसका ये एक ही है, मतलब ये पेयर में नहीं है। बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड क्या आपकी क्या है, पेयर में है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। When embryo develop in the body of female but does not obtain nutrient from the mother, it is called. Embryo development inside the body of female हो रहा है लेकिन मदर से कोई न्यूट्रिएंट नहीं ले रहा है, तो आपका इस चीज हमारा ऑप्शन क्या होगा इसमें सही, वो देखना है। हमारा वैसे क्या होगा, ओवियो बीबी पैरस होगा। ओवियो के मतलब मान लो वो न्यूट्रिशन तो न्यूट्रिएंट तो किससे ले रहा है, एग यॉक से ले रहा है, डेवलपमेंट उसका इंटरनली हो रहा है, प्लेसेंटा का कोई कनेक्शन नहीं है उसके बीच में, मतलब जो आपका एम्ब्रियो है और मदर के बीच में प्लेसेंटा कनेक्शन होता है, पर इसके अंदर कोई प्लेसेंटा कनेक्शन नहीं है, लेकिन development inside the body of the female हो रहा है, तो हमारा क्या हो गया, ओवियो बीबी पैरस हो गया। ओवियो बीबी पैरस की कैरेक्टरिस्टिक बता दूँ मैं आपको, ये एम्ब्रियो क्या है आपके inside the body of the female, और क्या होता है कि ये क्या, ये इसमें नो प्लेसेंटा कनेक्शन होता है और अनबोर्न जो यंग होता है वो न्यूट्रिशन किससे लेता है, एग यॉक से लेता है। इसको कहते हैं ओवी वीवी पेरस। और वीवी पेरस क्या होते हैं, जिस, जिन एम्ब्रियो आपके मदर बॉडी से प्लेसेंटा के थ्रू कनेक्ट होते हैं वो विविपेरस होते हैं। उसका डेवलपमेंट इंटरनली होता है और उनका फर्टिलाइजेशन भी इंटरनली ही होता है। ओवी विविपेरस क्या होते हैं, जो इनका जो डेवलपमेंट होता है वो एक्सटर्नल होता है और ये क्या होते हैं, एक्सटर्नल डेवलपमेंट होता है। और ये अपना न्यूट्रिएंट्स किससे लेते हैं, एग यॉक से अपना न्यूट्रिएंट्स लेते हैं। तो हमने इससे क्या पूछा था, not obtain nutrient from the mother, पर development inside of the female हो रहा था, तो हमारा क्या था, ओवी वीवी पेरस हो गया। पर मैंने आपको तीनों समझा दिए कि तीनों होते क्या कैसे, ठीक है। हमारा आंसर ये हुआ। All of the following are characteristic of angiosperm except, ठीक है, हमें एंजियोस्पर्म की कैरेक्टरिस्टिक बतानी है, हमें बताना है कि कौन सा सही नहीं है। The main plant body is well defined into root, stem and leaf. हाँ, आप एंजियोस्पर्म देखते हो, आप अपने घर के आसपास जितने भी पेड़ देखते हो वो रूट, स्टेम और लीफ में ही तो डिवाइड होते हैं, वो एंजियोस्पर्म ही है, तो वही तो डोमिनेंट है इस प्रेजेंट टाइम में। तो क्या है एंजियोस्पर्म का characteristic? Pollinated by water, wind और एनिमल्स। हाँ, naked seed are produced by this plants. नहीं, नेकेड फ्रूट्स के अंदर सीड्स होते हैं ना आपके, फ्रूट्स के अंदर ही तो सीड्स होते हैं आपके। तो आपको एंजियोस्पर्म के आगे आप अपने घर कोई भी आपको घर के आसपास पेड़ लग रहा हो, अगर पपाया का पेड़ देखें या आप किसी का भी मैंगो का, तो, तो इनसाइड सीड तो उसके फ्रूट के इनसाइड है ना, तो नेकेड तो नहीं है ना। तो क्या हो गया, ये हो गया, ये गलत है हमारा। They are called flowering plant. हाँ ठीक है, तो अब इसने एक्सेप्ट पूछा था, मतलब गलत वाला पूछा था, तो हमारा आंसर क्या हो गया, ये हो गया। ठीक है, अगला देखते हैं इसमें, और मैं आपको बता दूँ क्या होते हैं कैरेक्टरिस्टिक एंजियोस्पर्म के। इसके अंदर seed is not naked, cover by inside the fruit, main plant body is well differentiated into root, stem and leaf and pollinated by water, wind and animals. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, the glucose molecule during the process of glycolysis is broken down into. Glycolysis क्या होती है, आपकी साइटोप्लाज्म में चलती है, और ग्लाइकोलाइसिस में क्या होता है, जब ग्लाइकोलाइसिस में आपका जब ग्लूकोज ब्रेक होता है तो किसमें, कितने में कन्वर्ट होता है, टू पायरुविक एसिड में कन्वर्ट होता है। ये तो हो गया हमारा सही, ठीक है। टू पायरुविक एसिड कैसे होता है मैं आपको दिखाता हूँ। ये ग्लूकोज दिख रहा है आपको, सिक्स कार्बन का है, और पायरुविक एसिड कितने कार्बन का है, तीन कार्बन का है हमारा। पायरुविक एसिड या पायरुवेट भी बोलते हैं इसको। अब क्या हुआ, छह से तीन कार्बन में कन्वर्ट हुआ, तो कितने मॉलिक्यूल्स बने पायरुविक एसिड के, दो, दो मॉलिक्यूल्स बने।
दो मॉलिक्यूल्स बने पायरुविक एसिड के। तो कैसे और कितनी एटीपी प्रोड्यूस होते होते हैं हमारे पास? चार एटीपी प्रोड्यूस होते हैं, लेकिन दो एटीपी हमारे इसमें से खर्च हो जाते हैं, दो एटीपी हमारे पे लॉस हो जाते हैं, तो दो एटीपी हमारे पास बचते हैं ओनली। कैसे लॉस हो जाते हैं? जब आपको ग्लूकोज देखते हो, ग्लूकोज से ग्लूकोज वन, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में कन्वर्ट हो रहा है, तो एक फॉस्फेट अटैच हो रहा है, तो एक एटीपी का लॉस हो रहा है। फिर आप देख रहे हो फ्रुक्टोज, फ्रुक्टोज सिक्स फॉस्फेट है, और फ्रुक्टोज वन सिक्स बाईफॉस्फेट में कन्वर्ट होता है, फिर एक एटीपी का लॉस हो जाता है। और क्या होता है आपका ग्लाइकोलाइसिस में एक एनएडीपीएच बनता है आपको, और एक एनएडीपीएच क्या होता है, उसको एक एनएडीपीएच बनता है, ठीक है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, फर्मेंटेशन अगर इन, फर्मेंटेशन क्या होता है? इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, और कहाँ पे होता है ये भी दिखाता हूँ। जैसे आप ये, ये बना पायरुविक एसिड, ये पायरुविक एसिड क्या होगा, अब ये क्या कन्वर्ट हो जाएगा आपके इथेनॉल में कन्वर्ट हो जाएगा, इथेनॉल और CO2 में, किसके प्रेजेंस में? अल्कोहल डिहाइड्रोजिनेस एंजाइम की प्रेजेंस में। और जो आपने एनएडीपीएच बनाया था ग्लाइकोलाइसिस, वो खर्च हो जाएगा और किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एनएडी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। ये आपके ईस्ट में होता है। और ये क्या हो, लैक्टेट हमारे ह्यूमन बॉडीज में होता है। देखिए पायरुविक एसिड दिख रहा है, ये पायरुविक एसिड को लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम की प्रेजेंस में किन में, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये लैक्टेट में कन्वर्ट हो जाएगा पायरुविक एसिड, किसमें, लैक्टेट में। और क्या होगा यहाँ पे एनएडीएच दिख रहा है, एनएडी में कन्वर्ट हो जाएगा। ये दोनों तो एनारोबिकली हैं और ये एरोबिकली है। ये प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन है, ये एब्सेंस में है, ठीक है। तो ये प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में कौन सी चलती है आपकी साइकिल, ये फर्दर जो आपका थ्री कार्बन का है ना, वो फर्दर और ब्रेक होगा आपका किसमें, किसमें, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में। इसमें ये चलती है आपकी सिट्रिक एसिड साइकिल जो माइटोकॉन्ड्रिया में चलती है आपकी, ठीक है। तो ये हो गया आपका पायरुविक एसिड, इसमें काफी ब्रेक होता है और CO2 और H2 में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन हमसे तो यही पूछा था fermentation occur in absence of oxygen, और ये दो प्रोसेस चलते हैं बस एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में। अगला क्वेश्चन कह रहा था type of fermentation observe in yeast. Type of fermentation मैंने आपको बताया कौन सा ऑब्जर्व होता है आपको, अल्कोहल फर्मेंटेशन होता है आपका, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the functional megaspore in an angiosperm developed into, क्या होता है फंक्शनल मेगास्पोर किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एम्ब्रियोसैक में कन्वर्ट हो जाएगा। कैसे कन्वर्ट होगा मैं बताता हूँ आपको। ये आपको दिख रहा है मेगास्पोर मदर सेल दिख रहा है, इसकी कंडीशन क्या है, टू एन कंडीशन है। और ये कन्वर्ट किसमें हो रहा है आपका, इसमें जब मियोसिस होगी तो ये फोर एन कंडीशन में कन्वर्ट हो जाएगा। फोर एन कैसे, पहले दो बनेंगे फिर चार बनेंगे, ये फोर एन कंडीशन बन गई यहाँ पर, ये एक एन हो गया, ये एन हो गया, एक एन हो गया, ये एन हो गया, ठीक है। जब ये फोर एन कंडीशन में बन गया तो इसमें से तीन जो आपके जो है ना नी-, नीचे के, वो डीजनरेट हो जाएँगे।
इसको बोले बस जो बचेगा ना एक, उस वो ही आगे जाके डेवलप करेगा। कैसे? इसको बोलेंगे मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट, मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। अब ये लास्ट वाला बचा आपका, ये ऊपर वाला बचा, अब देखो इसको, ये वाला बचा, अब ये इसमें देखिए अब क्या होगा, ये वाला और ये यहाँ लिख लिया। अब इसमें क्या होगा, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होगा, पहले दो होंगे, फिर चार होंगे, फिर आठ होंगे, थ्री बार, तीन बार इसमें क्या होगी, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होगा, इसमें माइटोसिस होगी। अब जब माइटोसिस होगी इसमें तो क्या होगा, ये कंडीशन तो इसकी एन ही रहेगी, ये भी एन है न्यूक्लियर, ये भी एन है, ये भी एन है, ये भी एन है, ये भी एन है, ठीक है। अब क्या होगा इसमें, जब इसमें फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होगा तो ये आके, ये आपको देख रहे हो, तो ये आठ हो गए आपके, तीन बार इसमें माइटोसिस, माइटोसिस हुई, तो अब क्या हुआ, इसमें क्या होगा कि ये तीन जो दिख रहे हैं, तीन ऊपर जाके अरेंज हो जाएँगे चले जाए एंड पर, तीन नीचे आके अरेंज हो जाएँगे माइक्रोपाइलर एंड पर। जो चलेजा एंड पर होंगे उनको बोलेंगे एंटीपोडल सेल, जो नीचे अरेंज होंगे उनको वो क्या बोलेंगे, माइक्रोपाइलर एंड पर दो तो सिनर्जिड होंगे और एक आपका एग सेल होगा, और बीच में क्या होंगे आपके पोलर न्यूक्लियाई होंगे, जिसको सेंट्रल सेल भी बोलेंगे, बीच में जो होंगे। तो हमारा कंडीशन क्या हुई इसकी, सेवन सेल एट न्यूक्लियस, हमारे पास सेवन सेल है पर न्यूक्लियाई हमारे पास नहीं, सेवन सेल है और एट न्यूक्लियाई है। कैसे दिखाता हूँ आपको, ये छह हो, तीन हो गए और तीन ये हो गए, तीन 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 छह, छह हो गए, और एक बीच में क्या हो गया आपका, ये भी तो एक सेल है पूरा, तो कितने हो गए, सेवन सेल एट न्यूक्लियाई, और एट न्यूक्लियाई कैसे हो गए, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, आठ न्यूक्लियाई हो गए, सेवन सेल एट न्यूक्लियाई की कंडीशन हो गई आपकी ये। और इसमें ये आपको ये दिख रहा है ना फिलीफॉर्म, फिलीफॉर्म अपरेटस, ये क्या करता है, जब पोलन ट्यूब होता है उसको गाइड करने में हेल्प करता है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, the dioecious flower plant prevent, dioecious flower plant prevent from किससे होता है? आपको ये अगर देखें डाइसियस फ्लावर का एक बेस्ट एग्जांपल बताता हूं आपको, कौन सा होता है आपका, पपाया हो गया आपका। डाइसियस होता है, मेल और फीमेल अलग-अलग होते हैं, तो अब मेल और फीमेल अलग-अलग हैं तो आप उसकी चीज से प्रिवेंट हो रहा है भाई, वो ना ऑटोगेमी कर पाएगा ना जिलेटोगेमी कर पाएगा। ऑटोगेमी क्या होता है कि जब उसके पास मेल और फीमेल फ्लावर में है ही नहीं तो वो ऑटोगेमी तो कर ही नहीं सकता। मेल अलग है फीमेल अलग है। ऑटोगेमी के लिए कंडीशन क्या होती है, मेल और फीमेल एक ही फ्लावर में हो तब वो ऑटोगेमी करते हैं, ना जिलेटोगेमी क्या कर सकते हैं। जिलेटोगेमी में क्या होता है कि एक ही प्लांट है उसमें फ्लावर मान लीजिए दो अलग-अलग फ्लावर हैं, और उससे क्या होता है मेल अपना जो है एंथर सिक्रीट कर रहा है और दूसरे जाके फ्लावर में जाके उसके उसके पॉलन ट्यूब में जाके फर्टिलाइज कर रहा है, ये तो हो नहीं सकता। तो और एलोगैमी भी नहीं हो सकती ना ऑटोगैमी हो सकती, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ऑटोगैमी और जिनेटोगैमी इसमें प्रिवेंट है, क्योंकि दोनों में अलग अलग है, मेल भी अलग है फीमेल भी अलग है। और एलोगैमी को ही हम क्या बोलते हैं, जिनेटोगैमी बोलते हैं। कैसे कि ये होता है, देखो मानता हूं कि मेल और फीमेल एक ही प्लांट पर है पर अलग-अलग पोजीशन पे है, पर लेकिन उसमें क्रॉस पॉलिनेशन तो हो रहा है ना, बल जेनेटिकली सिमिलर है, इसलिए वो जिनेटोगैमी है ना। और डाइसियस प्लांट में मेल और फीमेल दोनों अलग-अलग है, ना ऑटोगैमी होगी ना जिनेटोगैमी होगी, ठीक है। अगला question, the male reproductive part of a flower the stamen are collective known as. अगर स्टेमिन को कलेक्ट करा जाए तो उस पार्ट को हम क्या बोलेंगे? अगर स्टेमिन को देखें, एंथर और फिलामेंट को हम क्या बोलते हैं, स्टेमिन बोलते हैं। मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है ये, ठीक है। अब इसको कलेक्ट कर लिया जाए तो क्या बोलेंगे, एंड्रोशियम बोलते हैं। मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को क्या बोलते हैं, एंड्रोशियम बोलते हैं, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या होगा, एंड्रोशियम हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है, which of the following statement is are true about parathyroid gland. कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है पैराथायरॉयड ग्लैंड के बारे में? तो पैराथायरॉयड ग्लैंड हमें पता होनी चाहिए कि पैराथायरॉयड ग्लैंड होती क्या है। पहले ये आपको दिख रही है, ये आपको थायराइड ग्लैंड है। थायराइड ग्लैंड को आप देखें फ्रंट व्यू से तो आपको ये दिख रहे हैं, इसका राइट लोब्यूल से, ये लेफ्ट लोब्यूल से, ये थायराइड ग्लैंड का। और इसका बैक व्यू देखें थायराइड ग्लैंड का तो आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे ये छोटे-छोटे येलो कलर के स्पॉट टाइप के दिख रहे हैं। ये आपकी पैराथायरॉयड ग्लैंड है। ये चार पैराथायरॉयड ग्लैंड आपके थायराइड ग्लैंड के अंदर प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। तो इसका फंक्शन क्या होता है? इसका फंक्शन होता है कि आपके जो बोन है, बोन से आपका कैल्शियम को रीअब्जॉर्प्शन करती है और ब्लड का वो जो आपका कैल्शियम लेवल है उसको मेंटेन रखने का इसका काम है। मेन काम इसका है कि ब्लड के अंदर जो कैल्शियम लेवल है उसको मेंटेन करना है, चाहे वो कहीं से भी रीअब्जॉर्प्शन करे, या वो रीनल ट्यूब से रीअब्जॉर्ब करे या डाइजेशन फ्लूइड से रीअब्जॉर्ब करे, लेकिन उसको ब्लड का जो है आपका कैल्शियम लेवल को मेंटेन रखेगी। कौन? पैराथायरॉयड ग्लैंड का काम है। तो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, it act on a bone to stimulate the process of bone resorption. ठीक है भाई, कि भाई बोन से क्या होता है, आपका कैल्शियम को रीअब्सॉर्ब करती है और ब्लड का क्या क्या करती है, उसको ब्लड का कैल्शियम लेवल को मेंटेन रखती है। अगला क्या कह रहा है, the stimulate the reabsorption of calcium और रीनल ट्यूब। हाँ भाई, रीनल ट्यूब से भी क्या करता है, आपका कैल्शियम को रीअब्सॉर्ब करेगी और ब्लड का कैल्शियम लेवल को मेंटेन करेगी। और क्या करेगा तीसरा क्या था, increase the calcium absorption from digestion food. हाँ भाई, डाइजेशन फूड से भी क्या करेगी, कैल्शियम को रीअब्सॉर्ब करेगी और क्या है, blood sugar blood calcium level को मेंटेन रहेगी, सॉरी <laughs> ब्लड कैल्शियम लेवल को मेंटेन रहेगी। तो हमारा क्या हो गया, ये ऑल ऑफ this true है। देखते हैं क्या होता है कि पैराथायरॉयड ग्लैंड सीक्रेट करती है parathyroid gland, parathyroid hormone parathyroid gland secrete करती है, जो कि ब्लड कैल्शियम लेवल को मेंटेन रखती है। इंक्रीज ब्लड कैल्शियम लेवल, तो मतलब जैसे कैल्शियम लेवल इंक्रीज करती है तो उसको नॉर्मल करने का भी पैराथायरॉयड का, का काम है। और ये क्या करती है, डिसॉर्प्शन और डीमिनरलाइजेशन क्या करती है, बोन का करती है। और क्या करती है, ब्लड कैल्शियम लेवल को मेंटेन रखने का इसका काम है। रीनल ट्यूब से रीअब्जॉर्ब करती है, डाइजेशन फूड से, डाइजेशन फूड से आपका क्या कैल्शियम को एब्जॉर्ब करती है और क्या करती है, उससे आपका मेंटेन रखती है किसको, ब्लड कैल्शियम लेवल को। और इसी तरह का आपका पैरामेडिकल का QUESTION PAPER आएगा। और ये आपका B.SC NURSING का पेपर था जी, इस कुछ इसी तरह का आपका पैरामेडिकल का QUESTION PAPER आएगा और इसी से आपके काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आप जरूर लगाइए। और मैंने अपने WhatsApp GROUP पे पहले भी और, और सारे QUESTION PAPER दे रखे हैं, उनको भी लगाइए क्योंकि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट QUESTION PAPER है। ठीक है, thank you, have a nice day.